नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ संदीप मौर्य और आप देख रहे हैं सीआईडी एकेडमी जौनपुर। दोस्तों, आज का हमारा वीडियो ARTIFICIAL RAIN यानी कृत्रिम वर्षा पर आधारित है। दोस्तों, ज़रूरत के हिसाब से जहाँ मन हो वहाँ वर्षा करा लेना, इसे कहते हैं आर्टिफिशियल बारिश। तो मैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए शुरू करता हूँ कि ये कैसे है, इसकी ज़रूरत क्या है, इसके फ़ायदे क्या है, इसका नुकसान क्या है। तो हम शुरू करते हैं। तो कृत्रिम वर्षा किसे कहते हैं, जल्दी से मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ। मानव के द्वारा अपने हिसाब से जिस स्थान पर चाहे उस स्थान पर बारिश कराना कृत्रिम वर्षा कहलाती है। जैसे कभी प्रदूषण कम करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है तो कभी कहीं बारिश न होने पर इसकी मदद ली जाती है। मतलब मानव निर्मित बारिश आखिर कार्रवाई करवाई कैसे जाती है। कृत्रिम वर्षा का सबसे जाना माना पहचाना तरीका क्लाउड सीडिंग है। इसमें उन बादलों को सेलेक्ट किया जाता है जिनमें पहले से कुछ नमी मौजूद होती है, फिर हवाई जहाज़ की मदद से उन बादलों पर सिल्वर आयोडाइड, कॉमन साल्ट, शुष्क बर्फ या इस ऐसी चीज़ें डाली जाती हैं। इनकी वजह से मौजूद नमी एक साथ एकत्र हो जाती है, जिससे बारिश होती है। तो अब हम बात करते हैं कि क्या ज़रूरत है कृत्रिम वर्षा की, तो ज़रूरी क्यों है उस पर बात करते हैं। कृत्रिम वर्षा का सहारा उन जगहों पर लेना पड़ता है जहां बारिश कम हुई होती है। इसकी मदद से बारिश से फसलें खराब नहीं होती हैं। कई इलाकों में बन रहे तूफान को शांत करने के लिए भी कृत्रिम वर्षा कराई जाती है। तो अब आगे बात करते हैं कि ऑस्ट्रेलिया और पूर्वी यूरोप में क्लाउड सीडिंग, उसके क्या फ़ायदे हुए, उसका क्या असर रहा, उसमें बात करते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया और पूर्वी यूरोप में ओलावृष्टि काफ़ी अधिक मात्रा में होती है, इसलिए वहाँ मेघ बीजन का उपयोग काफ़ी बड़े पैमाने पर किया जाता है। मेघ बीजन की विधि विकसित होने से पूर्व ऑस्ट्रेलिया और पूर्वी यूरोप में ओलावृष्टि से भारी क्षति उठानी पड़ती थी। तो जैसा कि आपने देखा, ऑस्ट्रेलिया और पूर्वी यूरोप में इसका फ़ायदा मिला और ये हमेशा काम की चीज़ है, इसलिए जब ज़रूरत होती है तो कृत्रिम वर्षा कराई जाती है। तो अब हम बात करते हैं कि मेघ बीजन का महत्व क्या है। तो विज्ञान की भाषा में बात करें तो मेघ बीजन का मतलब, मेघ मतलब बादल होता है, बीजन यानी कि सीडिंग। मेघ बीजन से कुछ क्षेत्रों में काफ़ी राहत मिली है, जैसे हवाई अड्डों पर छाई धुंध के कारण दुर्घटना होने की आशंका काफ़ी बढ़ जाती है, इसलिए मेघ बीजन से हवाई अड्डों के आसपास छाई धुंध को हटाया जा सकता है। इस प्रकार मेघ बीजन वर्तमान समय में विज्ञान के लिए एक अच्छा वरदान है। तो मैं बात करूंगा जैसे कि अभी सर्दियां चल रही, बहुत ज़ोर के कोहरे हैं, आप देख रहे हैं कोहरे में यातायात बहुत परेशान, मतलब एक तरह से बाधित हो जाता है, आना जाना बहुत दुर्लभ हो जाता है। ऐसी हालत में एरोप्लेन का चलना, जहाज़ों का आना जाना, तो हवाई अड्डों पर भी दूर तक भयंकर छाई हुई धुंध कोहरे को हटाने के लिए ऐसी बारिश की जाती है जिसकी वजह से मौसम साफ़ हो सके और सारी चीज़ें संचालित की जा सके। अगली हेडिंग मैंने बना रखा है, क्या ऐसी वर्षा खतरनाक भी है। अब हम इसके कुछ नुकसान या फ़ायदों पर नज़र रखते हैं। जैसे कई संस्थानों का कहना है सिल्वर आयोडाइड जीव जंतुओं को नुकसान पहुंचाता है, मौसम को गड़बड़ कर सकता है। इतना ही नहीं, इसमें खर्चा भी बहुत होता है, साथ ही इससे बाढ़ का खतरा भी होता है।
जैसा कि आप जानते हैं विज्ञान में बहुत सी चीज़ें जो बहुत काम की हैं, उसके कुछ नुकसान भी हैं अपने, तो ऐसा बहुत से संस्थानों का कहना है। आगे बात करते हैं कि बादलों में केमिकल को छिड़का कैसे जाता है, <clears throat> इस बात पे बात करेंगे। तो हवा में, हवा के ज़रिए क्लाउड सीडिंग करने के लिए आमतौर पर विमान की मदद ली जाती है। विमान में सिल्वर आयोडाइड के दो बर्नर या जनरेटर लगाए लगे होते हैं, जिनमें सिल्वर आयोडाइड का घोल उच्च दाब पर भरा होता है। लक्षित क्षेत्र यानी कि जिस क्षेत्र में करानी होती है उस क्षेत्र में विमान हवा की उल्टी दिशा में चलाया जाता है ताकि घोल ज़्यादा क्षेत्र में फैले। उस बादल के पास पहुंचते ही विमान का बर्नर चालू कर दिया जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे इस भाषा को। आप वीडियो को पॉज करके आप लिख भी सकते हैं, इससे आप एक अच्छा नोट्स तैयार कर सकते हैं दोस्तों। और मैं कोशिश करता हूँ कि आसान शब्दों में आपके सामने पेश करूँ चीज़ें। तो ऑल द बेस्ट स्टूडेंट, उम्मीद है आज का वीडियो पसंद आया होगा और आपको समझ में आएगा। फिर भी मेरे द्वारा कुछ भी बताया गया अगर छूट जाए तो आप मुझे कमेंट में बताएं, मैं उसे एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा अगली वीडियो में। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों। सी I D academy Jaunpur आपका स्वागत करता है।